एक समय की बात है, गांव में एक छोटे से लड़के का नाम अर्जुन था। अर्जुन की एक बहन थी जिसका नाम सिमा था। रक्षाबंधन के दिन अर्जुन के पास बहन के लिए राखी नहीं थी। उसने सोचा, मैं कैसे छोड़ सकता हूं बहन को बिना राखी के। अचानक उसकी आंखों में एक आइडिया चमक उठी। वह गांव के पुराने हवेली में गया जहां कहानी होती थी कि एक भूत रहता है। अर्जुन ने सोचा, मैं भूत के साथ मिलकर बहन को राखी बांधूंगा। उसने एक छोटे से गोल रंगीन लाइट को बनाया और उसे राखी की तरह सजाकर बहन के लिए लेकर आया। जब वह बहन के पास पहुंचा, वह बहुत खुश हुई और बोली, यह राखी कैसी है भाई? अर्जुन हंसते हुए बोला, यह राखी हमारे गांव के भूत की बनाई हुई है। बहन ने चौंकर पूछा, भूत कौन सा? अर्जुन ने कहा, हवेली के पुराने हिस्से में एक प्यारा सा भूत रहता है और उसने मेरे लिए यह राखी बनाई है। बहन ने हंसते हुए राखी बांधी और बोली, यह भूत बहुत प्यारा है, मैं इसे धन्यवाद दूंगी, कभी मिला तो। और इसके बाद अर्जुन और सिमा ने एक दूसरे के साथ रक्षाबंधन का त्योहार मनाया। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि कभी-कभी हमें उन्नति के लिए बड़े नहीं, बल्कि आपके भावनाओं और संबंधों के माध्यम से आप अपने प्यार को व्यक्त कर सकते हैं। यह कहानी आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।